नमस्कार दोस्तों, कंट्रोल सिस्टम लेक्चर सीरीज़ में आप सबका बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं रूट लोकस टेक्निक से रिलेटेड एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को सोल्व करना चाहता हूं, जिसमें वन बाय वन सभी प्रॉपर्टीज़, जो भी रिलेवेंट प्रॉपर्टीज़ होंगी, उनको फिर से एक बार रिकॉल करा सकूं। तो यहाँ पे जो दोस्तों ओपन लूप ट्रांसफ़र फंक्शन आपका गिवन है, जिसमें आपको पता है कि जो जीरो है वो आपके पास सिर्फ एक है, वो भी माइनस थ्री पॉइंट पे, और जो नंबर ऑफ पोल्स हैं वो आपके one two three and four, four आपके open loop number of poles हैं। और इसके बाद हम इसको एस डोमेन में प्लॉट करके देखते हैं और देखते हैं कि कैसा प्लॉट बन सकता है। ये आपका एस प्लेन है, ये आपका रियल एक्सिस है, ये आपका इमेजिनरी एक्सिस है। एस इक्वल टू जीरो यानी ओरिजिन पे आपका एक पोल है दोस्तों, और पोल को आप क्रॉस मार्क से रिप्रेजेंट करते हो। फिर दोस्तों S equal to minus one, तो माइनस वन पॉइंट पे भी आपका पोल है। S equal to minus two, minus two पे भी आपका एक पोल है। S equal to minus four, minus four पे भी दोस्तों आपका एक पोल है, तो ये आपका माइनस फोर है। और यहाँ दोस्तों S equal to minus three पे आपका एक जीरो अवेलेबल है। लेट अस से ये आपका माइनस थ्री है और यहाँ पे मैंने सर्कल से इसको रिप्रेजेंट किया है। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने पोल्स और जीरोस को सक्सेसफुली प्रेजेंट कर लिया है। इसके बाद देखते हैं कि रूट लोकस ब्रांचेस कितनी होंगी। तो रूट लोकस ब्रांचेस कितनी होती हैं, पोल या जीरो, ओपन लूप पोल्स या ओपन लूप जीरो, इनमें से जो बड़ा नंबर होगा उतने ही आपके रूट लोकस ब्रांचेज होंगी। इनमें से जो बड़ा नंबर है दोस्तों वो फोर है। इसका मतलब हमारे पास जो रूट लोकस डायग्राम बनेगा उसमें रूट लोकस जो ब्रांच होंगी वो हमारी फोर होंगी। ठीक है, अब इसके बाद ये देखते हैं दोस्तों कि जो रूट लोकस ब्रांच है वो किस, कहाँ कहाँ आइडेंटिफाई होंगी, कहाँ कहाँ वैलिड होंगी और कहाँ आपकी वैलिड नहीं होंगी। तो सबसे पहले पॉइंट यही है कि ये जो पोल है आपका, इस पोल के राइट साइड आप जहाँ भी खड़े होगे आप देखोगे कि आपका वहाँ ना तो कोई पोल है ना कोई जीरो है ऑन the real axis. इसका मतलब इस पोल के राइट साइड आपकी रूट लोकस ब्रांचेज वैलिड नहीं है। अब दोस्तों बात करते हैं इन दोनों पोल्स के बीच में। लेट अस से मैं इन दोनों पोल्स के बीच किसी भी एक पॉइंट पे खड़ा होके अपनी राइट साइड देखता हूं तो राइट साइड मुझे सिर्फ एक ही पोल नजर आएगा, और ये जो वन पोल है ये डेफिनेटली आपका एक ऑड नंबर है। तो इसका मतलब मैं ये कह सकता हूं कि इन दोनों पोल्स के बीच मेरा रूट लोकस ब्रांच डेफिनेटली होगा।
तो अब इसके बाद दोस्तों इस पोल और इस पोल के बीच में मैं खड़ा होके अगर देखूं तो मान लीजिए मैं यहाँ पे खड़ा हूँ, तो अपने राइट साइड जब मैं देखता हूँ तो मेरे पास दो ऐसे ओपन लूप पोल्स हैं जो रियल एक्सिस पे लाई करते हैं। लेकिन दोस्तों दो आपका क्या है, इवन नंबर, तो इसका मतलब इन दोनों पोल्स के बीच आपका रूट लोकस ब्रांच एग्जिस्ट नहीं करेगा। अब दोस्तों सिमिलरली इस पोल और इस जीरो के बीच में आप खड़े होके देखें तो आपको राइट साइड में तीन ओपन लूप पोल्स नजर आएंगे, वन टू एंड थ्री। यहाँ पे अगर किसी भी, अ, पॉइंट पे आप खड़े होते हो इस जीरो और इस पोल के बीच में, तो दोस्तों जो थ्री है वो आपका ओड नंबर है, और ओड नंबर अगर आपके आ जाएं तो डेफिनेटली आप कहोगे कि ये आपका रूट लोकस ब्रांच है। अब फाइनली इस जीरो और इस पोल के बीच आप खड़े हो जाएं तो आप देखोगे sum of all zeros and poles which are lying on the real axis, तो वो आपका क्या होगा, वन टू थ्री एंड फोर। तो फोर आपका इवन नंबर है, इसका मतलब दोस्तों ये आपका रूट लोकस ब्रांच नहीं होगा। अब दोस्तों पॉइंट ये है कि इस पोल के लेफ्ट साइड किसी भी पॉइंट पे आप खड़े हो जाओ और आप देखोगे कि उस पॉइंट के right side one two three four five, five number of poles and zeros हैं और फाइव नंबर दोस्तों आपका ओड नंबर होता है। इसका मतलब आप ये कह सकते हो कि यहाँ ये जो आपका रीजन है ये भी आपका रूट लोकस ब्रांचेज है। तो this is how we can, uh, find out the branches. अब इसके बाद दोस्तों पॉइंट ये है कि यहाँ पे जो p माइनस जेड है वो क्या है, p minus z four minus one that is equal to three. और अगर दोस्तों p minus z greater than zero है तो यकीनन हम कह सकते हैं कि तीन ऐसे पोल हैं जो हमारे इन्फिनिटी पे जाके टर्मिनेट होंगे। तो इसका मतलब यहाँ पे एंगल ऑफ एसिम्प्टोट्स का सिग्निफिकेंस बढ़ जाता है, क्योंकि जो भी पोल आपका इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा तो इसका मतलब वो पोल आपका एंगल ऑफ एसिम्प्टोट्स के साथ ही इन्फिनिटी पे अप्रोच करेगा। तो अगर आपका, अ, जो एंगल ऑफ एसिम्प्टोट्स हैं, let us से थीटा ए, तो इसका जो फार्मूला है वो होता है दोस्तों, अ, two K plus one multiply with one eighty degree divided by P minus Z, और ये आपका प्लस माइनस के साथ मल्टीप्लाई होगा। तो दोस्तों जो इसमें के वैल्यू है, के वैल्यू आपकी हमेशा जीरो से लेके p minus Z minus one तक होगी। तो p minus Z already three है, इसमें से एक घटाएंगे तो टू बचेगा, दैट इज ये आपका बन जाएगा जीरो वन एंड टू। तो जब आप के को जीरो पुट करेंगे, आपके पास दोस्तों, अ, p minus Z already three है, तो आपका जो एंगल है वो सिक्सटी डिग्री होगा। अगर दोस्तों आप के को वन पुट करेंगे तो डेफिनेटली जो आपका एंगल है वो वन एटी डिग्री होगा। अगर के को इस फार्मूले में टू पुट करेंगे तो आपका जो एंगल है वो थ्री हंड्रेड होगा। और ये आपके तीन एंगल होंगे। और ये देखिए दोस्तों कि जो एंगल ऑफ एसिम्प्टोट्स हैं इसी के साथ हमें सेंट्रोइड भी निकालना होता है, और सेंट्रोइड का जो फार्मूला है वो होता है summation of all the real values of poles minus summation of all the real values of zeros divided by P minus Z. तो दोस्तों यहाँ पे जो आपके पोल्स हैं उन सब की रियल वैल्यूज़ क्या हैं, एक आपका खुद का जीरो है प्लस दूसरा जो पोल है वो माइनस वन पे है दोस्तों, प्लस तीसरा पोल जो है वो माइनस टू पे है, प्लस चौथा पोल आपका माइनस फोर पे है। ये आपका रियल वैल्यूज ऑफ पोल्स हैं, माइनस यहाँ पे दोस्तों summation of all zeros which will have a real values. तो पोल, अ, जो जीरो है दोस्तों वो आपकी एक ही है, दैट इज माइनस थ्री, तो minus this is minus three. So this is divided by P minus Z. P आपका फोर है, जेड आपका वन है, तो डिवाइडेड बाई थ्री होगा। तो यहाँ से दोस्तों जब हम इसको सोल्व करेंगे तो हमारे पास बचेगा minus four divide by three. इसका मतलब दोस्तों होगा माइनस वन पॉइंट थ्री थ्री। तो यहाँ पे माइनस वन पॉइंट थ्री थ्री इसका क्या सिग्निफिकेंस है, यानी जो आपके एंगल ऑफ एसिम्प्टोट्स हैं जिसके थ्रू आपका root locus diagrams इन्फिनिटी को अप्रोच करता है, वो आपके माइनस वन पॉइंट थ्री थ्री ये आपका रियल एक्सिस पॉइंट है जहां वो इंटरसेक्ट करेंगे। तो ये है दोस्तों, मान लीजिए यहाँ पे माइनस वन पॉइंट थ्री थ्री, इस पॉइंट से जो एक होगा दोस्तों वो सिक्सटी डिग्री से अप्रोच कर जाएगा। यहाँ पे आपका होगा पहला एसिम्प्टोट्स, और इसी पॉइंट से दोस्तों दूसरा जो एंगल होगा 180 डेफिनेटली हो नहीं सकता, क्योंकि 180 में बहुत सारे रियल एक्सिस के पॉइंट इंटरसेक्ट होंगे और सेंट्रोइड आपका सिंगल पॉइंट होता है एंगल ऑफ एसिम्प्टोट्स का जो रियल एक्सिस पे कट करे। तो यकीनन आपको जो दूसरा एंगल है वो 300 डिग्री होगा और वो आपका बिल्कुल सिमेट्री मेंटेन करते हुए इस टाइप से चला जाएगा। ये आपका ए टू होगा। और जो तीसरा एंगल है दोस्तों वो 180 डिग्री होगा, यानी ये जो पोल था दोस्तों ये पोल आपका 180 डिग्री को अप्रोच करेगा, इस तरीके से माइनस इन्फिनिटी पे टर्मिनेट होगा। तो, अ, ये जो तीनों एंगल्स हैं, तीनों एंगल्स हमने यहाँ root locus diagrams में रिप्रेजेंट कर लिए हैं। अब पॉइंट है कि ये जो जीरो है, ये जो पोल है, तो हमें पता है कि इसके बीच में रूट लोकस ब्रांच एग्जिस्ट करती है, तो इसका मतलब वो हमेशा पोल से स्टार्ट होगी और जीरो पे जाके टर्मिनेट होगी। और ये दोस्तों पोल से स्टार्ट हुआ और इन्फिनिटी पे जाके टर्मिनेट हुआ। P माइनस जेड अगर तीन है तो इसका मतलब तीन आपके ऐसे पोल्स हैं जो इन्फिनिटी पे जाके टर्मिनेट होंगे। एक यहाँ 180 डिग्री से होता हुआ टर्मिनेट हो चुका है। अब दोस्तों बात करते हैं इन दोनों पोल्स की। मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि अगर आपके दो पोल कंजर्वेटिवली हैं और उनके बीच में रूट लोकस ब्रांच बनता है तो डेफिनेटली फिर आपका ब्रेक अवे पॉइंट आपको निकालना पड़ेगा।
और ब्रेक अवे पॉइंट निकालने के लिए क्या फार्मूला है, one plus G of S equal to zero. यहाँ से दोस्तों K in terms of would be a function of S होगा। इसके बाद D K upon D S आप जीरो पुट करेंगे तो आपके पास यकीनन दो पॉइंट मिलेंगे। उन दोनों पॉइंट्स में से एक पॉइंट आपका इस इन दोनों पोल्स के बीच जो वैल्यूज़ हैं उसको सेटिस्फाई करेगा और वही आपका ब्रेक अवे पॉइंट होगा। Let us से यहाँ पे ये जो पोल है ये आपका यहाँ, अ, स्टार्टिंग होगा, ये भी पोल आपका क्या है, रूट लोकस ब्रांच में स्टार्ट होता है। किसी एक पॉइंट पे ये क्या करेंगे, अ, ब्रेक अवे पॉइंट पे मिलेंगे और यहाँ से ठीक ये जो एंगल ऑफ एसिम्प्टोट 60 डिग्री है इसी के साथ पैरेलली इन्फिनिटी को अप्रोच करेंगे और ये जो है दोस्तों यहाँ इन्फिनिटी के साथ आपको अप्रोच करेंगे। तो इस टाइप से आपका root locus diagram बनेगा। और यहाँ पे <clears throat> अगर आप ये चाहते हो कि एग्जैक्टली ये जो इमेजिनरी एक्सिस पे पॉइंट है जहाँ आपकी रूट लोकस ब्रांच ने इंटरसेक्ट किया है इसकी वैल्यूज़ क्या है, तो दोस्तों इसके लिए आपको करेक्टरिस्टिक्स इक्वेशन निकालनी पड़ेगी। उसके बाद राउथ हर्विट्स क्राइटेरिया अप्लाई करके एस वन के साथ जो भी कोफिशिएंट हैं उनको इक्वल टू जीरो पुट करोगे और एस टू जो कोफिशिएंट्स हैं उसमें उन वैल्यूज़ को पुट करोगे, वहाँ से दोस्तों आपको ओमेगा की वैल्यू मिलेगी या एस की वैल्यू मिलेगी, वही वैल्यू आपकी दोस्तों यहाँ पे इंटरसेक्ट करेगी। तो, अ, यहाँ पे आप फिर से देख सकते हो कि पी माइनस जेड आपका थ्री था, इसका मतलब तीन आपके पोल्स हैं जो इन्फिनिटी को राइज, इन्फिनिटी को अप्रोच करेंगे। पहला पोल ये दोस्तों 60 डिग्री से होता हुआ इन्फिनिटी पे जाएगा, दूसरा पोल ये दोस्तों 300, अ, डिग्री को अप्रोच करता हुआ इन्फिनिटी पे जाएगा और तीसरा पोल ये है दोस्तों 180 डिग्री को अप्रोच करता हुआ इन्फिनिटी तक चला जाएगा। अगर यहाँ पे मैं रियल एक्सिस पे पेन रखता हूँ तो दोस्तों पेन के जस्ट ऊपर आप देखिए और पेन के जस्ट नीचे आप देखिए, आपको बिल्कुल सिमेट्रिक डायग्राम मिलेगा। Hence it is proved that root locus technique is symmetrical about the real axis. अगर दोस्तों इससे रिलेटेड कुछ और आपकी प्रॉब्लम्स हैं तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपनी प्रॉब्लम्स लिख सकते हैं। अगर प्रॉब्लम आपकी रिलेवेंट होंगी तो उन प्रॉब्लम्स पे भी मैं वीडियो बनाने में कोई हिचक नहीं करूंगा। Thank you so much for watching this video.